अरे काईद यार आज हम आपको एक सच्छी कहानी सुनाने वाले हैं जो कि लोड सेंटोस के अंदर हो चुकी है तो आप सभी लोग दिल थाम के बैच जाओ क्योंकि हम आपको वो कहानी इस जादूई लैप्टोप के अंदर दिखाने वाले है यार तो फ्रैकन भाई चल्दी से कहानी स्टार्ट करो तो कहानी की शुरुआत में हम 1990 का समय देखते हैं जहां एक फैमली समुदर के किनारे एक घर में रहा करती थी फैमली के अंदर दो कपल और उनकी एक प्यारी सी बेटी थी और रात को जब वो फैमली केम्पिंग करके अपने घर के बार सो रही थी तो उसके डैड को एक अजीब सी आवाज आती है और उस बच्ची का बाप देखता है कि ये आवाज तो सीधा समुदर के अंदर से आ रही है और ये तो बिना कुछ सोचे समझे समुदर के अंदर चलांग मार देता है और जैसे ही इस बच्ची के डैड समुदर के भार आते हैं उनने को ये अंदर से खीच लेता है जिसके बाद उस आत्मी का कुछ भी पता नई लगा अब कहानी कुछ साल आगे जाती है जहां मैक्स और उसकी वाइफ एक पैट शोप में बहुत सारे जानवर बेचा करती थे और उनका बेटा भी उनकी मदद करता था जो कि सभी जानवरों की देख बाल करता था और जैसे ही उनकी शोप बंद करने का टाइम आता है उनके पास एक वकील आता है जो कि मैक्स को बोलता है कि मैं तुमारी मम्मी के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ लेकिन मैक्स की वाइफ बोलती है कि मैक्स की मम्मी तो दो हफते पहले ही मर चुकी है तो वकील बोलता है हाँ मैं ये बात जानता हूँ इसलिए मैं ये आया हूँ क्योंकि मैक्स की फैमिली ने इससे बहुत सा ये रात चुपा रखे हैं जो कि इसकी मम्मी ने भी से नई बताई थे तो मैक्स मेरी बात ध्यान से सनो तो मारे मोम दैट का एक पुराना घर है जो कि समुदर किनारे बसा हूँ है और उस घर के आगरी मालिक तुमें हो ये लो उसकी चाबी पकड़ो तो मैक्स बोलता है मेरे पापा तो पहले ही मर चुके थे तो वकील बोलता है नई तो मारे पापा मरे नई थे वो उसकी घर के आसपास कहीं खो गए थे तो इससे हमें ये पता लगता है कि कहाने के शुरुवात में जो हमें फैमिली दिखाई थी वो मैक्स के मॉम और डैट थे तो अब मैक्स भी समझ जाता है कि उसकी मम्मी ने उससे जूट बोला था तो इसी के साथ मैक्स और उसकी फैमिली पोच जाती है अगली रात को उस वाले घर के पास और देखने में तो ऐसा लग रहा था कि यहां पे कोई भी इंसान नहीं रहता क्योंकि मैक्स और उसकी फैमिली के लावा यहां पे और कोई भी इंसान नहीं था लेकिन थोड़े आगे चलने के बाद मैक्स और इसकी फैमिली को रास्ते में बहुत सारे पत्थर दिखते हैं और देखने में ऐसा लगता है कि ये किसी ने जान पूचके लगाए है और अब मैक्स को कैसे भी करके ये सारे पत्थर हटाने पड़ेंगे तो मैक्स ने यहाँ पे सारे पत्थर दार दिये हैं और फैनली अब मैक्स और इसकी फैमिली पोच चुके हैं अपने एक लोटे सबसे पुराने कहर के अंदर और देखने में तो ये घर को ज़िए पुराना लग रहा है तो अब इन तीनों को कैसे भी करके घर के भारी रहना पड़ेगा और ये तीनों चलते चलते अपने घर को एक्स्प्लोर कर रहेती और ये देखते हैं कि इनके घर के बीचे तो बहुत बड़ा खेत है और कुछ दिर बाद मैक्स का बेटा यहां पे सो जाता है क्योंकि ये पूरे दो दिन से ट्रैवल करके आई थे लेकिन मैक्स और उसकी वाइफ यहां से चले जाते है क्योंकि कई उनका बेटा उटना जाए उसके बाद मैक्स और उसकी वाइफ चलते चलते इस घर के किनारे पे आ जाते है और तब ही मैक्स और उसकी वाइफ की नजर इन वाली सीडियों पे जाती है जो कि सीधा इस वाली ओशन के अंदर जा रही थी और अब इन दोनों को देखना है कि ये वाली सीडियां के जाती तो जाती कहा पर है और चलते चलते ये दोनों सीधा बोच आते हैं ओशन के पास लेकिन तभी मैक्स और इसके वाइफ को वहाँ पे एक ऐसी चीज दिखती है जो कि ये कभी सोच में नहीं सबते थे क्योंकि सामने में यहाँ पे कोई चीज परी रही थी जो कि देखने में तो कोई समुदरी जीब नहीं लग रहा था क्योंकि ये बहुत देखने में अजीब था लेकिन मैक्स कैसे भी करके इस अजीब से जानवर को समुदर के अंदर फैब देता है और दूसरी तरफ जंगलों में से भागता वा कोई भाराता है जिसके बड़े बड़े हाथ पैरते जो कि सीधा मैक्स के बेटे के पास जाता है और ये क्या है ये तो बेटे इसके पास चले जाता है और तब ही मैक्स और उसकी वाइफ को उसके बेटे के चिलाने की आवाज आती है और ये दोनों सीधा अपने बेटे के पास भागते वे जाते हैं और जैसे ही मैक्स अपने बेटे के पास पोचता है वो देखता है कि वो बोल डरा हुआ था और वो बोलता है कि उसने यहाँ पे किसी अजीग सी चीच को देखा है लेकिन मैक्स को लगता है कि इसका बेटा कोई सुपना देख रहता और वहाँ दोसी तरफ सुबे होने वाली थी इसलिए वकील भी इनके घर के पास आ जाता है क्योंकि वकील के पास इस घर की दूसरी चावी थी और वकील देखता है कि मैक्स की कारी तो यहीं पिकारी है इसलिए वो घर के पीछे जाता है और वकील को मैक्स दिख जाता है लेकिन वकील यहाँ पे बोद बर यह गल्ती कर देता है यह टाइम बचाने के रिए एक शॉटकट रास्ता लेता है जो कि जंगलों के बीच में से जाता था और जिस बात का धरता वही हुआ वकील रास्ता भटक चुका था और अब ये जंगलों के बीच में बटके जा रहा था वकील को सामने कुछ ख़ड़ावा दिखता है और ये कारसुतर के उस चीच के पहास जाता है लेकिन वकील ने कारसुतर के बहुत बड़ी गलती कर दी क्योंकि यहाँ पे एक समुंदरी राक्षा तो उसको माइने वाला था और देखते ही देखते ये समुंदरी मोस्टर वकील को पूरा खा जाता है और उस वकील की आवाज मैक्स की वाइफ सुन लेती है जिससे किसी नीन कुल जाती है और वो आवाज देखने के लिए उसका पीछा करती है लेकिन जैसे ही मैक्स की वाइफ तोड़ा आगी जाती है वो देखती है कि वो मोस्टर यहाँ पे आ गया और वो बहुत देखती है उसकी आवाज सुनके मैक्स भी अपने कमरे से बाहर आता है और वो देखता है कि उसकी वाइफ बहुत ही जादा डरी हुई थी और जब उसकी वाइफ उसे बताती है कि उसने वहाँ पे कोई देखा है तो मैक्स देखता है कि वहाँ पे तो कोई भी नहीं खड़ा लेकिन मैक्स की वाइफ कहती है कि उसने वकील की चिलाने की अवास सुनी थी तो मैक्स की वाइफ की तसली के लिए मैक्स चले जाता है जंगलों के थोड़ा सा आगे ताकि वो देख सके कि जो हो वकील थब ये दम ठीक है या फिर नई और जैसे ही मैक्स थोड़ा जंगलों के अंदर आता है वो देखता है कि वकील की कार तो यहीं पे खड़ी है लेकिन वकील तो कार के अंदर थाए दी और यहीं क्या जैसे ही मैक्स थोड़ा आगे जाता है वो देखता है कि वकील तो यहाँ पर आए जिसको किसी ने खा रखा था और यह सोच कि मैक्स जल्दी से अपनी फैमली के पास बागता है क्योंकि वो समझ जाता है यहाँ पे कुछ कर पर है और चलते चलते वो पुलिस वाले को भी कॉल कर देता है ताकि जल्दी से यहाँ पर पुलिस आ जाए और मैक्स कैसे भी करके हर बर आते हुए बागते हुए अपने खर के पास आ जाता है और वो जल्दी से अपने वाइफ को सारे कानी बता देता है कि वहाँ पे वकील की लाश पड़ी हुई है हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा तो मैक्स और उसकी वाइफ अपने बेटे को भी अपने पास बुला लेते है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही जारा खतर है और दूसरे तरफ यह पुलिस वाला भी अपने मैक्स के पास बोल जाता है लेकिन इस पुलिस वाले ने भी एक गलती कर दी थी कि यह जंगल के रास्ते आया था और जंगल के रास्ते में तो वही मॉस्टर रहता है और जैसे यह थोड़ा आगे जाता है तो इसे उस वकील की कार भी मिल जाती है और फ्रैंकिन ने भी इस पुलिस वाले को यही से कॉल करा था लेकिन यह क्या यह अचानक से पुलिस की कार के उपर क्या आ गया और यह मोस्टर पुलिस वाले को भी कार से बाहर निकाल के उसे जिन्दा खा जाता है अब तो मैक्स की सारी उम्मीद खतम हो चुकी है क्योंकि ये पुलिस वाले भी अब मल चुका है पुलिस वाले को खाने के बाद इस मोस्टर को मैक्स और उसकी वाइफ की स्मेल आ चुकी थी और ये सीध़ भागते हुए उनी के घर की तरफ जा रहा था और ये मोस्टर भागते भागते मैक्स और उसकी फैमिली के पास पोच जाता है लेकिन उसी टाइम मैक्स की वाइफ को इन टैंक्स के अंदर से एक बॉम मिल जाता है जो कि ये सीधा इस वाले मोस्टर के उपर फैक देती है और देखते ही देखते ही ये मोशर जल की तडब के मज जाता है तो आखिरकार मैक्स की वाइफ ने इस वाले मोशर पर जुला के मारी दिया तो अब मैक्स और उसकी फैमिली समझ चुकी है कि मैक्स की मम्मी ने उससे इस घर के बारे में जूट क्यों बोला था और अब मैंक्स ये भी समझ चुका है कि उसकी पापा लाबता कैसे हुए थे तो गाइज यार आपको आज वाली स्टोरी कैसी लगी तो अगर आपको आज वाली स्टोरी में मज़ा आया हो तो कमेंड में जल्दी से जाके हाई लिख देना ताकि मैं समझ जाओं कि आपको आज वाली स्टोरी में मज़ा आई गया और गाइज यार अगर आपको इस तरह की की स्टोरी ओरी पे चाहिए तो मुझे कोमेंड में लिख के ये भी बताना अब मिलेंगे अपने अगले अपिसोर्ट में तब तक के लिए बाई बाई